Anand tutorial में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। आज हम कक्षा दसवीं विषय हिंदी हिंदी विषय में हमारा पाठ 4 मन ये कविता है और इसके कवि हैं विकास परिहार जी। तो चलो बच्चों, पहले हम परिचय देख लेते हैं। जन्म 1983, गुना, मध्य प्रदेश। परिचय, विकास परिहार ने 2000 से 2006 तक भारतीय वायुसेना को अपनी सेवाएं दी। फिर पत्रकारिता के क्षेत्र में उतरने के बाद रेडियो से जुड़े। साहित्य में विशेष रुचि होने के कारण आप नाट्य गतिविधियों से भी जुड़े हुए हैं। पद्य संबंधी हाइकू यह जापान की लोकप्रिय काव्य विधा है। हाइकू विश्व की सबसे छोटी कविता कही जाती है। पांचवें दशक से हिंदी साहित्य ने हाइकू को खुले मन से स्वीकार किया है। हाइकू कविता पाँच धन सात धन पाँच बराबर सत्रह वर्ण के ढांचे में लिखी जाती है। प्रस्तुत हाइकू में कवि ने अपने अनुभव और छोटी-छोटी विभिन्न घटनाओं को अर्थवाही सीमित शब्दों में प्रस्तुत किया है। तो पहले बच्चों हम कविता पढ़ेंगे, फिर उसके बाद हम इसका अर्थ देखेंगे, ठीक है। तो चलो कविता पढ़ते हैं। घना अंधेरा चमकता प्रकाश और अधिक करते जाओ, पाने की मत सोचो जीवन सारा। जीवन नैया मझधार में डोले, संभाले कौन। जीवन नैया मझधार में डोले, संभाले कौन। रंग बिरंगे रंग संग लेकर आया फागुन, कांटों के बीच खिलखिलाता फूल देता प्रणाम। भीतरी कुंठा आंखों के द्वार से आई बाहर, खारे जल से धुल गए विषाद मन पावन। मृत्यु को जीना जीवन विष पीना है जिजविषा। मन की पीड़ा छाई बन बादल, बरसी आंखें, चलती साथ पटरियां रेल की, फिर भी मौन। सितारे छिपे बादलों की ओट में, सूना आकाश। तुमने दिए जिन गीतों को स्वर, हुए अमर। सागर में भी रहकर मछली प्यासी ही रही, सागर में भी रहकर मछली प्यासी ही रही। बच्चों, उनकी एक एक पंक्तियों का बहुत अच्छा अर्थ है। अब हम इनके अर्थ देखेंगे। हमने पंक्तियां पढ़ ली है, अब हम अर्थ देखेंगे।
घना अंधेरा चमकता प्रकाश और अधिक। बच्चों, प्रस्तुत पंक्ति में कवि कहते हैं जब घन अंधेरा घना होता है, कवि कह रहे हैं कि जब अंधेरा एकदम घना होता है तब प्रकाश और अधिक चमकता है। अर्थात जब प्रतिकूल परिस्थितियां घने अंधकार के रूप में हमें घेर लेती हैं, तभी वहीं से एकाएक प्रकाश की किरणें फूट पड़ती है। प्रस्तुत पंक्ति के माध्यम से कवि हमसे कहता है कि जब एकदम घना अंधेरा होता है, एकदम अंधेरा, तब प्रकाश और अधिक चमकता है। जब ज्यादा अंधेरा रहेगा तो प्रकाश ज्यादा चमकता है। अर्थात जब प्रतिकूल परिस्थितियां हमें अंधकार के रूप में घेर लेती है, तब वहीं से एकाएक प्रकाश की एक नई किरण फूट पड़ती है, उसका जन्म होता है। चलो दूसरा पंक्ति, करते जाओ पाने की मत सोचो जीवन सारा। प्रस्तुत पंक्ति में कवि कहते हैं कि हमें पूरा जीवन काम करते रहना चाहिए। कवि कह रहे हैं कि हमें अपने जीवन में हमेशा काम करते रहना चाहिए। कभी ये नहीं सोचना चाहिए कि हमें क्या मिला है, हमें क्या प्राप्त होगा। बस हमें काम करते रहना चाहिए और हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि हमें क्या मिलेगा, हमें क्या प्राप्त होगा। आगे, जीवन नैया मझधार में डोले संभाले कौन। तो प्रस्तुत पंक्ति में कवि कह रहे हैं कि ये जो हमारा जीवन रूपी नैया है, यदि संसार रूपी सागर में डगमगा रही है तो उसे कोई अन्य संभालने के लिए नहीं आएगा, बल्कि उसे हमें स्वयं ही पार लगाने की कोशिश करनी पड़ेगी, पार लगाने का प्रयत्न करना पड़ेगा। कवि कह रहे हैं कि जो हमारा जीवन रूपी नैया है, इस ये जो संसार है हमारा जीवन रूपी, अगर इसमें, इस सागर में अगर हमारी नाव डगमगा जाएगी तो उसे संभालने के लिए कोई नहीं आएगा, बल्कि हमें ही प्रयत्न करके अपनी नाव को पार लगाना पड़ेगा। पार हो, पार लगाने के लिए हमें ही प्रयत्न करना पड़ेगा, हमें कोई भी बचाने नहीं आएगा। रंग बिरंगे रंग संग लेकर आया फागुन। प्रस्तुत पंक्ति में कवि कह रहे हैं कि फागुन का महीना अपने संग बसंत के विविध रंग लेकर आया है। यह समय उल्लास और उमंग का समय है, अतः हम सभी को समय के लिए चिंताओं और परेशानियों को भूलकर वसंत ऋतु का आनंद लेना चाहिए। आपको तो पता है, जब वसंत ऋतु आती है तो क्या होता है बच्चों, चारों तरफ हरियाली रहती है, चारों तरफ खुशी ही खुशी रहती है। तो कवि यही कह रहे हैं कि जब फागुन का महीना अपने संग बहुत सारे रंग बिरंगे कलर लेके आता है, हरियाली लेकर आता है और वो समय बहुत उल्लास का, खुशी का समय होता है। अतः हम सभी को कुछ समय के लिए अपनी सारी चिंताओं, दुख, परेशानियों को भूलकर वसंत ऋतु का आनंद लेना चाहिए। आगे, कांटों के बीच खिलखिलाता फूल देता प्रेरणा। बच्चों, इस पंक्ति में कवि कह रहे हैं कि जो फूल है वो कांटों के बीच में रहता है। जैसे आप लोगों को पता है बच्चों, जो गुलाब का फूल है वो कांटों के बीच में ही रहता है, फिर भी वो हंसता है, खिलखिलाते रहता है, मुस्कुराते रहता है। तो हमें उस फूल से ये प्रेरणा लेना चाहिए कि हमारे जीवन में कैसी भी परिस्थिति आए, हमें अपनी उन परिस्थितियों से घबराना नहीं चाहिए, बल्कि उसका सामना करना चाहिए। जिस प्रकार गुलाब का फूल कांटों में रहकर भी हंसते रहता है, खिलखिलाता रहता है और वो हमें प्रेरणा देता है कि अपने परेशानियों से घबराओ मत, बस अपना काम करते जाओ। ठीक है, तो हमें गुलाब के फूल से ये प्रेरणा लेनी चाहिए कि किसी भी परिस्थिति में घबराओ मत। तो, तो बच्चों, आप लोग भी, आप दसवीं में हैं तो आप घबराइए मत कि क्या होगा, हमें अच्छे नंबर मिलेंगे कि नहीं। बस आप प्रयत्न करते रहिए। आपका प्रयत्न अर्थात पढ़ाई करना, आप पढ़ाई करते रहिए, आगे सब अच्छा होगा। चलो आगे देखते हैं। भीतरी कुंठा आंखों के द्वार से आई बाहर। प्रस्तुत पंक्ति में कवि कहते हैं, जब नेत्रों से आंसू बहते हैं तो यह मानना चाहिए कि मन की कुंठा नयन रूपी द्वार से बाहर आ गई है। आगे, खारे जल से घुल गए विषाद मन पावन। तो बच्चों, इस पंक्ति में कवि कह रहे हैं, जब नेत्रों से आंसू बहते हैं तो हमें यह समझना चाहिए कि आंसुओं के खारे जल के साथ मन का संपूर्ण विषाद, गुस्सा सब घुल गया है और मन पहले के समान पावन हो गया है। इस पंक्ति में कवि हमसे कह रहे हैं कि जब हमारे आंखों से अश्रु निकल जाते, अश्रु मतलब आंसू, जब हमारे नेत्रों से, आंखों से आंसू निकल जाते हैं, बह जाते हैं, तो हमें यह समझना चाहिए कि आंसुओं के खारे जल के साथ हमारे मन का संपूर्ण विषाद घुल गया है और मन पहले के समान पावन हो गया है। आगे देखो, मृत्यु को जीना, जीवन विष पीना है जिजीविषा। तो प्रस्तुत पंक्ति में कवि कहते हैं कि प्रत्येक मनुष्य के जीवन में अनेक परेशानी होती है, चिंताएं होती है और ऐसी ऐसी घटनाएं घटती हैं जो उसको अच्छी नहीं लगती है, जो उसको प्रिय नहीं होती है। लेकिन ऐसे में जीवन रूपी संग्राम में डटे रहना ही हमारी जिजीविषा का परिणाम है। तो कवि कह रहे हैं कि कोई भी मनुष्य हो, हर मनुष्य के, प्रत्येक मनुष्य के जीवन में बहुत सारी परेशानी आती है, दुख आता है, चिंताएं आती है और जीवन में ऐसी ऐसी घटनाएं घटती हैं जो उसको अच्छी नहीं लगती है, उसको प्रिय नहीं होती है। तो भी ऐसे परिस्थिति में भी जीवन रूपी संग्राम में डटे रहना ही हमारी जिजीविषा का प्रमाण है। मन की पीड़ा छाई बन बादल बरसी आंखें। प्रस्तुत पंक्ति में कवि कहते हैं, जब आकाश में बादल बहुत घने होते हैं तभी वर्षा होती है। कवि कह रहे हैं कि जब आकाश में बादल एकदम काले काले हो जाते हैं, बहुत घने हो जाते हैं, तभी वर्षा होती है। उसी प्रकार जब मन की पीड़ा बहुत गहरी हो जाती है तो वह बादल बनकर आंसुओं के रूप में बरसने लगती है। कवि कह रहे हैं कि जब आकाश में बहुत बादल घने होते हैं, एकदम काले काले होते हैं, तभी ही वर्षा होती है। ठीक उसी प्रकार जब मन की पीड़ा बहुत गहरी हो जाती है तो वह बादल बनकर आंसुओं के रूप में बरसने लगती है। अगली पंक्ति देखते हैं। चलती सात पटरियां रेल की फिर भी मौन। कवि कह रहे हैं कि जो रेल की पटरियां हैं यह अनंत काल से साथ में चल रही हैं, परंतु वे सदा मौन रहती हैं, एक दूसरे से कभी बात नहीं करती हैं। बच्चों, आप लोगों ने भी देखा होगा, रेल की पटरी देखो दोनों पटरी से एक साथ में रहती है, लेकिन वो हमेशा मौन रहती है, चुप रहती है और वो कभी भी एक दूसरे से बातें नहीं करती है। तो रेल की जो पटरी होती है वो अनंत काल से एक साथ रहती है, लेकिन वो मौन रहती है और एक दूसरे से कभी बात नहीं करती। अगली पंक्ति देखो। सितारे छिपे बादलों की ओट में सूना आकाश। प्रस्तुत पंक्ति में कवि कह रहे हैं कि सितारे आकाश का सिंगार हैं, वे आकाश की शोभा बढ़ाते हैं। जैसे ही सितारे बादलों की ओट में छिप जाते हैं तो आकाश सूना हो जाता है। ठीक उसी प्रकार कुछ लोग हमारे जीवन में अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं, बहुत महत्वपूर्ण होते हैं और उनके चले जाने पर उनके विमुख हो जाने पर मानो हमारा जीवन निरर्थक हो जाता है। अगली पंक्ति देखो। तुमने दिए जिन गीतों को स्वर हुए अमर। कवि के अंदर अनोखी सामर्थ्य होती है, वह जिन गीतों को स्वर देता है वो अमर हो जाते हैं। इसी प्रकार कवि अपने रचनाओं के द्वारा समाज में परिवर्तन ला सकता है। जो कवि है, कवि के अंदर एक अनोखी सामर्थ्य होता है। जो उसके जो गीत हैं, उसके गीतों से वो अमर हो जाता है। कवि अगर चाहे तो अपनी रचनाओं के द्वारा समाज में बहुत सारी परिवर्तन ला सकता है। ठीक है। सागर में भी रहकर मछली प्यासी ही रही। सागर में अथाह जल राशि होती है। सागर आपको पता है, सागर में बहुत सारा पानी होता है, परंतु खारा होने के कारण वह जल राशि, वो जो पानी है वो खारा होता है, जिसके कारण वो पान, पानी को हम पीने के लिए उपयोग में नहीं लेते हैं। ठीक उसी प्रकार व्यक्ति कितना भी बड़ा या धनवान क्यों ना हो, यदि वह किसी जरूरतमंद के काम नहीं आता है, उसकी मदद नहीं करता है, तो उसका बड़ा होने का कोई अर्थ नहीं है, उसका बड़ा होना व्यर्थ है। इस पंक्ति के माध्यम से कवि कहते हैं कि सागर है, ये बहुत बड़ा होता है, इसमें बहुत सारा पानी होता है, लेकिन वो पानी खारा होता है, उसका उपयोग पीने के लिए नहीं किया जाता है। ठीक उसी प्रकार यदि कोई व्यक्ति है, कोई इंसान है जिसके पास बहुत पैसा हो, वो बहुत बड़ा धनवान हो, लेकिन उसका क्या फायदा अगर उसने कभी किसी जरूरतमंद की सहायता ना की हो, तो उसके बड़ा होने का कोई भी अर्थ नहीं है, उसका बड़ा होना व्यर्थ है। तो बच्चों, यहीं पर हमारा ये कविता का अर्थ समाप्त होता है। तो बच्चों, हाँ, मैंने आपको पूरी कविता पढ़ा दी और उसका अर्थ भी आप लोगों को बता दिया है। आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों में शेयर करिए, ताकि मेरी पाठशाला का लाभ सभी बच्चे ले सके। जो घंटी का चित्र है उसे प्रेस कर दीजिए, ताकि मैं जो भी वीडियो डालूं वो सबसे पहले आपको मिले और आप सभी बच्चे अपनी पढ़ाई अच्छे से कर सको। ठीक है बच्चों, तो अगली पाठशाला में हम स्वाध्याय के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।